पिछले कुछ महिनों से यमिन में ग्रह युद्ध के कारण हालात बहुत संविधन शील थे। हजारों विदेशी नागरिक जिनमें कई भारतिय नागरिक भी थे, इस हिंसक ग्रह युद्ध के बीच फसे हुए थे। हालात की गंभीरता को देखते हुए, मोधी सरकार ने इन भसे हुए भारतिय एवं विदेशी नागरिकों को उनके देश सुरक्षित पहुचाने का जिम्मा उठाया और ऐसे जन्म हुआ ओपरेशन राहत का। से ज्यादा विदेशियों को भी सुरक्षित उनके घर पहुचाया गया। मोधी सरकार ने ऑपरेशन राहत की कमान जेनरल वीके सिंग को ती। इस आपरेशन को काम्याब बनाने में भारतिय सेना, नव सेना और भारतिय रेल ने महत्वपूर्न भूमे का निभाई है। इस साहसे कॉपरेशन को देखकर, छबवीस देशों की सरकार ने अपने नागरिकों को यमिन से सुरक्षित निकालने के लिए भारत सरकार से मदद मागे। We're getting word that the U.S. now saying that the Government of India which has been flying these emergency planes in to try to get some of its citizens out other international citizens out the Government of India is now telling the United States They will help get some American citizens out of Yemen right now What does it say to you that India is capable of doing this but maybe the U.S. isn't? I'm very appreciated, at the United States I am very well treated and looked after and I'd like to thank the Indian people for bringing this home Thank you very much आपरेशन राहत की सफलता पूर्ण समापती के चलते भारत ने अपनी अंतराश्ट्रिय मार्क दर्शक की छवी को परकरार रखा है उजय करका दिए करा रखान की अपनी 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 अंपनी अंतराश्ट बांता रखान करीच एवी के चलते वाक के चलते पास्ना पूर्ण समापती क।